कारुबार को वैपार नहीं जनसेवा समझा है इसलिए शेत्र के जनता का इसने लगातार मिलता रहा है कराहल में मुख्य चौराहे पर प्रतेश्चित वैपारी सद्दाम हुसें ने अपने नवीन प्रतेश्चान सद्दाम हेर सेलून का उधगाचन रिवन काटकर आज 26 अगस्त को किया है आपको बता दे की जिसमें मुख्य अति थी कराहल भाजपा मंडल उपाद्यक्ष सुरेश मिर्धा मौझूद रहे कराहल में पूर्व से भी इनके और भी प्रतेश्चान है सेलून के संचालक से जब बात की गई तो उन्होंने बताया कि मैंने हमेशा जुनता की सेवा की है अपना अधार बनाया है और यही मेरी तरक्की का मुख्य कारण है जुनता का पूरा सायोग मुझे हमेशा प्राप्त हुआ है उद्घाचन की मौके पर लगबक तीन स्याकडा लोग उपस्तित रहे सभी के लिए स्वल्पहार और ठंडे पानी की व्यवस्ता रखी गई आज कराल में एक नया प्रतिश्टान है है हैरसलोन के रुप में सद्धाम जी ने खोला सद्धा मेरसलोन कराल में इनके तमाम दो तीन और प्रतिश्टान है काफी कम समय में इनने जो त्यांतरक की आशिल के जानना चाहेंगी वह जिसके उनने क्या इसकी प्रता होंगे क्या राजमी जी मैं वस यही कहना चाहूंगा कि मैं आप सभी के आशिरवात से कराल में करीब 15 साल से बिजनेस कर रहा हूं है एक शॉप की उपनिंग की जा रहा है है और मैंangen व्यापार के उद्रश्ट से नहीं मैं सिर्म्धा की शेवा करना चाहता हूं मैंने ये शौप जो खुली है यह जंता की शेवा करने के लिए खुली है और आप सभी का अशिरवाद मच पहसे ही बना रहे और उपर वाली की दया दरश्टी बनी रहे बस मैं यह कहना चाहिए इस्थानी नागरेक हैं राजनेते गौदा भी रखते हैं काफी समय से नहीं जानते हैं क तो बहुत फाइदेमन चीज़ है कि साथियों के समय दूला के सरंगार करते ते उसमें पहले काफी परिशान याथ शोपर सीफरी की तरफ लोगों को रुख करना पड़ता था इनके सेलोन पर वो सारी विवस्था यहां मौजद रहेंगी टॉप क्लास के आकारीगर लाए गही है